यमश्कार दोस्वों आप शिबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं 19 अक्टूबर दोजरबायश की आपके शंपू राशी फल की बारे में शुरुआत करते हैं आज की बहुत यच्छे ग्यामशी दोस्वों लक्षमी अगर मेहनशी मिलती तो वो मजदूरों के पास क्यों नहीं बुद्धेशी मिलती तो चलांक और चतुरों के पास क्यों नहीं ताकत सी मिलती तो पहलवानों के पास वो क्यों नहीं जिन्दगी में अच्छी शंतान शंपती और शबलता पुनिशे मिलती है आपको एंकार नो हो कि शब आपकी कमाई खाते हैं या आप से जुड़े हुए लोग के पुन्य है जो आप कमा कर घर ला रहे हैं जिया दोसों तो दोसों आज कही हग्यान अगर आपको शच्चा लग हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा शुलाइक जरूर करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स मिलिक दें जैश रिकिष्णा राधी राधी आज का पंचांग आई दिन शनीवार 29 अक्टूबर 22 शुलपाज के चरतरते दिती शुबा के 8 बचकर 13 मिनट रहेगा उसको प्र रातरी के 10 बचकर 12 मिनट रहेगा उसको प्रांती शुक्रमा नामका शुब्योग प्रारम हो जाएंगे वह इस दिन राहू कल के शमय की बात करें राहू कल के शमय की अर्था दिन के आशुब समय की यह शुमे आपको भी शुबा और महत्मुन कारें को भूल शुब शुब में रहेगा शुबह के 11 बचकर तारेश मिट लेकर तो परके 12 बचकर 23 मिन तक तो आई-दोसों से के शाहत बात करते हैं जो गरहों के स्थी है और जो चंद्रमा का गोचर है आपकी राशिव पर क्या क्या परहूल कराएंगी यह शुमें आपका लब लाइप श्वास्त करि और शुरूश लेकर अंतर तक ध्याश दिखेगा तो आई-दोसों बात करते हैं दोस्तों यह शुमें कोई भूमे शंबंदी घरित प्रोफ्त का काम शंपन हो शकता है धर्म कर्म शंबंदी कारियों में भी आपकी विशे से समय रूजी रहेंगी तथा आपका निश्वार को लेकर बाद करें तो दोस्तों यह शुमें आएके शाथ साथ खर्चें भी बढ़ेंगे अपनी फिजुल कर्ची पर आपको श्में अंकुछ लगाना चाहिए दोस्तों कि खास प्यक्ति के द्वारा ही आपको कुछ नौक्षान यह सकते हैं तो दोस्तों यह में बैतर कि किसी के भी शाथ मिल जुल कर काम करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है दोस्तों यह शुमें आप अपने विचारों पर अड़े रहने के वज़शे किसी के शाथ भी आपका एक मत नहीं होगा इसलिए खुद ही काम को पुरा करने के आप कोशिश करें यह आपके लिए दोस्तों यदि आप नया घर खेंदना चाहते हैं या फिर नया घर को शिफ्ट करना चाहते हैं तो दोस्तों इन बातों में देरी हो शकती है यह शुमें आपको धहरी रखने की आपको बता दें कि दोस्तों आपकी राश्वी के लिए जो समय होगी जो गरह हिस्तिति होंग को खेरिया शमंदिक किशी शमस्याखा समधान भी यह मिलेगा आप अपनी किसी कमजोरी पर विजय भी यह में हाशिल करने वाले हैं दोस्तों प्रन्तु आला शुवा फिर ज्यादा बोज मस्ती के शमय समय को यह में वश्त ना करें यह आपके लिए बैतर होंगे क्योंकि दो रेल लेने की युजणा बना रहे हैं तो दोस्तों यश्रमय युजणा को अस्तिगीद रखें क्योंकि दोस्तों इनमें आपको लाप कीती नहीं होंगी और इसके प्रांद यश्रमय आपके लिए इसे महोंगे आपको बता दे कि दोस्तों यदि आप काम नए तरीके से वी सब्सक्टांगर जिसे दोस्तों आपके मन चाहे झाल पाना flट बसषाज। आपके मोजक़े हैं कि दोस्तों यह समैं इमोशनल होने के पिजाय प्रक्ष केश कवल काम लेना चाहें दोस्तों दोस्तों वबैक् algorithm से लिया हुत ने आपके पक्ष में होगा। दोस्तों आपको बता दे कि किसी इस्तिदार्श शमदी सुभ शुब समचार भी सुनने से आपका मन शुभ परचण रहेगा। दोस्तों बटवार शमदी कोई भी कार यह में मज़िता से हलो शक्ती है। दोस्तों यर्श में आपको प्रयाश करना चाहिए कि अभी इनका जो है बंटवार ना हो तो दोस्तों इसको बाइज में आपके लिए श्में होगे आपको बदा दे कि रुपिय पेशने की मामले में में भी किशी पर भर्षा ना करें आपकी गोई जनाइश में गलत हो शकती है इसलिए दोस्तों यह में उस पर पुनर विचार आपको करना चाहिए अत्यदिक गुष्षा आपके लिए श्मी आपके श्वास्त और आपके कार्यों को में हानी का कारण बढ़ शुकता है यदि समस्या का शमधान खुद से नहीं मिल पा रहा है तो दोस्तों किशी की मद्द लेना यह में आपके लिए आउश्यों होगे दोस्तों आपको बता दें कि भावनों को कावु में रखकर पिस्तिती का हल रुणने की आप कोशिश करें और यह में आप अच्छी हल भी ढ पाएंगे और इसके प्राणा दोस्तों यह शमय आपके लिए जमयोंगे आपके बता दें कि आपका संतुलित वहिवार सुब और असुब दोनों पक्षों में बहतर संदुरन बनाकर रखेगा तो अगर दोस्तों असान परिवर्तन शमंदी कोई भी उजनाब बन रही है त कारण ही लोग आपके खिलाब हो जाएंगे इस बात के आपको ध्यान रखना चाहिए शादी दोस्तों आप जो यह में अपनी आर्तिक दिकाभी ध्यान रखें किसी भी कारे में व्यर्थी पेशा खर्चना करें यह आपके लिए बैतर होंगी आपके लिए उसे मेंगे आप शम्मदित सभी बातों में संदुलाल बराया रखने की आपके जो कोशिज होंगी यह शमेज सफल होंगी फिर भी दोस्तों विचारों में शकारतमकता और आपको फोकस बढ़ाने के अत्यांत आप शकता होगी फिलाल दोस्तों परिस्तिती कटिन नहीं है लेकिन दोस्तों यह उतना आशान भी नहीं है शमस्याओं की तरफ अधिक ध्यान देकर उनको दूर करने के आपको यह में कोशिज करते रहना चाहिए यह आपके लिए शमें बैतर होंगे और इसको प्राण दोस्तों यह में जन सब परकों का दायरा अधिक विस्तित होगा प्रंतु अभी वह इपारी गद्विद्यों का गंबिटा वफिरबारी की शेल उनकर करना आपके लिए शमें जरूरी होगा दोस्तों शिनियर्श लोगों के साथ समंद्ध खराब नहों करें तथा बदलते परिवेश में अभी लाप की उतनी उम्मिद ना रखें जितनी आप रख रहे है दोस्तों यश में आप के लिए बेतर होंगे हैं कि आपको कारSON होंद्ध गेले की ध्यान को थे खराब ने जहलेगे सा भाएंड में शारोन की जांडी होते जानी का बतलते हैð था चाहे हुआ, दोस्तों शादे कर्मचार्यों की गतितियों पर पर यशमे आपको नजर रख प्रवावशाली व्यक्तियों के शाथ अपने शमद्नों को और अधिक मजूद करें ये शमन आपकी तरकी फायदमन शाबिद कराने वाले हैं दोस्तों मश्णरी इस्टाप आदि से जुड़े छोटी मोड़ी परिशानियां उंच सकती है उन पर काम करना परिशानियों से नि के लिए से नहोंगे आपको बदा दे कि वाइपार वापिर काम काज को लेकर कोई नई दिकी यात्रा आपके उत्तम भुष्ट का रास्ता खोल देगी इसलिए दोस्तों इसका ध्यान रखें नोकरी में बहुत वापिर अधिकारी आपके काम से संतुष्ट भी रहेंगे शा साथी के अपने हर योजना शेयरक्रें यह आपके एधिक के व्याटन ओंगी उर्प लाप दायक शाप दोंगी और इसको प्रावन दोस्तों इसमें आपके लव लाइप के लिए समयोंगे आपको बता दें कि जो साथी के साथ किसी बात को लेकर तक्रार भी हो शकती है इस आपको द्यान रखना चाहिए प्रेंदों दोस्तों आपकी जब भी सूझ बुझ रहेगी तो इसके दोरा आप शबी पैस्तोतियों में विज़ाई भी हासित करेंगे इसलिए दोस्तों यह में आप अपने वाणिये पर स्यम रखें और किसी भी बात को कट्रूरता से ना बोल प्रेंप शुमनों में एक अपने काम पर हावी होने दें यह आपके लिए वैदर होंगी और आपकी स्वास्त को लिए बात करें तो दोस्तों इसमें कमजोरी और जोड़ों में दर्द किस्यार आपको परिशान कर सकती है आईरविदिक इलाज आपके लिए बहुत दूचि चलाना चाहिए चोट आदी लगने की शंभाना भी यश में बन रही है और इसके प्रांदों से यश में बुरी आत्तों तो था बुरी स्रंगत से आपको दूरी बना कर रखना चाहिए परिवार की किसी वरी श्रदस के श्वा समंदी टेंसर भी आपको यश में रहने वाले है में काहिए